Good morning students, I am Sonu ma'am, your math teacher from first class. Today we will do बेटा एडिशन। एडिशन हम करेंगे आज। क्या है addition? Means plus. Plus means क्या होता है? जमा, कि हम उनको जोड़ेंगे। जो भी हमारे पास अक्षर है हम उसको, जो भी हमारे पास ये वर्ड है, काउंटिंग है, उसको हम प्लस करेंगे। <clears throat> जैसे हमारे पास नंबर फर्स्ट है, फर्स्ट नंबर पे हमारे पास है थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री, उसमें हम क्या प्लस करेंगे? Two hundred thirty six, two hundred thirty six. तो अब ये बगैर कैरी के है बेटा, इसमें हासिल नहीं लगेगी क्योंकि ये थ्री डिजिट के आ गए। तो देखो मैं आपको समझाती हूँ, हम कितनी लाइन ड्रॉ करेंगे? थ्री, वन टू थ्री। अब नीचे six, one two three four five six. अब हम इन काउंट करेंगे, जैसे ये है सिक्स, सिक्स के बाद हम सेवन एट और नाइन, तो हमारे यहाँ क्या आ जाएगा? नाइन। क्या आ जाएगा? नाइन। ऐसे ही हम यहाँ ये फोर है और नीचे थ्री है, तो हम यहाँ पर लाइन ड्रॉ करेंगे one two three four, one two three. जैसे हमारे पास ये थ्री हो गई, फोर फाइव सिक्स और सेवन, हमारे पास सेवन नंबर आ गए, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? सेवन। क्या लिखेंगे? सेवन। ऐसे ही यहाँ थ्री और टू, हम यहाँ काउंट करेंगे वन टू थ्री और one two, one two three four and five. तो हम यहाँ क्या मेंशन करेंगे? फाइव। अब हम, हमने क्या प्लस किया है? थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री के अंदर क्या प्लस किया है? टू हंड्रेड थर्टी सिक्स। तो हमारा क्या आंसर आया है? Five hundred seventy nine, five hundred seventy nine. ऐसे ही हम सेकंड सम करते हैं। क्या है second sum? Four hundred twenty six, four hundred twenty six. ऐसे ही हमारे पास क्या है? Three hundred twenty two, three hundred twenty two. ऐसे ही हमें इसमें भी ऐसी ही लाइन ड्रॉ करनी है, one two three four five six. नीचे क्या है? Two, one two, one two three four five six seven और एट। हम कहाँ मेंशन करेंगे एट को? सिक्स, टू के नीचे क्या लिखेंगे? एट। अब है टू और टू, हम लाइन ड्रॉ करते हैं one two, one two, one two three four. हम क्या मेंशन करेंगे? फोर। क्या मेंशन करेंगे? फोर। ऐसे ही हमारे पास four and three, one two three four, one two three, one two three four five six और सेवन। हम सेवन को कहाँ राइट करेंगे? थ्री के नीचे। तो हमारा फोर हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स में हमने प्लस किया है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी टू, तो हमारा क्या आंसर आया बेटा? Seven hundred forty eight, seven hundred forty eight. ऐसे ही हमारा थर्ड सम है five hundred twenty four, five hundred twenty four. क्या प्लस करेंगे? One hundred fifty three, one hundred fifty three. तो हम क्या प्लस करते हैं? देखो अब हम कितनी लाइन ड्रॉ करेंगे? Four, one two three four, नीचे one two three, one two three four five और One two three four five six और सेवन। हम क्या राइट करेंगे? सेवन। क्या राइट करेंगे? सेवन। ऐसे ही हम टू और फाइव को लाइन ड्रॉ करेंगे। One two, one two three four five, one two three four five six और सेवन। हम क्या राइट करेंगे? सेवन। ऐसे ही हम इधर फाइव लाइन ड्रॉ करेंगे और one, one two three four five और one, one two three four five और सिक्स। हम क्या राइट करेंगे? सिक्स। क्या राइट करेंगे? सिक्स। ऐसे ही हमारा फोर्थ नंबर का सम है। सिक्स हंड्रेड थर्टी फाइव को हम वन हंड्रेड ट्वेंटी वन में प्लस कर देंगे। तो हम कितनी लाइन ड्रॉ करनी है? Five, one two three four five, one, one two three four five और वन सिक्स। हम क्या मेंशन करेंगे? सिक्स। क्या मेंशन करेंगे? सिक्स। ऐसे ही हम थ्री और टू को ड्रॉ करेंगे। One two three one two, one two three four and five. हम क्या मेंशन करेंगे? फाइव। क्या करेंगे? फाइव। ऐसे ही हमें इधर सिक्स और वन लाइन ड्रॉ करनी है। One two three four five six और one, one two three four five six और वन सेवन। क्या मेंशन करेंगे? सेवन। तो हमें ना हमारा क्या आंसर आया है? थ्री हंड्रेड ना सॉरी सिक्स हंड्रेड थर्टी फाइव में हमने प्लस किया है वन हंड्रेड ट्वेंटी वन। हमारा आंसर क्या आया है? Seven hundred fifty six, seven hundred fifty six. ऐसे ही हम फिफ्थ नंबर का सम करते हैं। हम लाइन कितनी ड्रॉ करेंगे? वन टू थ्री फोर, नीचे one two three, one two three four five six और सेवन। हम क्या राइट करेंगे? सेवन। अब हम थ्री और वन को प्लस करते हैं। वन टू थ्री और वन, वन टू थ्री फोर। अब हम क्या मेंशन करेंगे? फोर। क्या मेंशन करेंगे? फोर। ऐसे ही हम सेवन और टू को प्लस करते हैं। One two three four five six seven और one two. Okay, one two three four five six seven eight और नाइन। हम क्या मेंशन करेंगे? नाइन। तो अब हमारा आंसर कितना है? सेवन हंड्रेड थर्टी फोर में हमने टू हंड्रेड थर्टीन को प्लस किया है। क्या आंसर आया है? Nine hundred forty seven, nine hundred forty seven. ऐसे ही हमारा लास्ट सम बचा है नंबर सिक्स। एट हंड्रेड सेवनटीन में हम वन हंड्रेड थर्टी टू प्लस करते हैं तो लाइन ड्रॉ करते हैं पहले one two three four five six seven, one two, one two three four five six seven eight और नाइन। क्या मेंशन करेंगे? नाइन। ऐसे ही हम यहाँ नंबर लाइन ड्रॉ करते हैं one one two three, one two three four. ठीक है, ओके। अब क्या आंसर आ गया यहाँ? फोर। ऐसे ही हम एट लाइन ड्रॉ करते हैं। One two three four five six seven और एट और one, one two three four five six seven eight और वन नाइन। हमारा क्या आंसर आ गया? Nine hundred forty nine. किसमें?
817 में हमने 132 को प्लस किया है, आंसर क्या आया है? 949। तो देखो बेटा, अभी मैंने आपका कराया है मैथ में एडिशन मीन्स प्लस का निशान हमारा ये होता है, तो एडिशन मीन्स क्या होता है? जमा, जमा करना, एक दूसरे डिजिट को हमें जमा करना है। तो मैंने आपको करवाए हैं six sum, one two three four five and six. Do in your math fair notebook, writing should be neat and clean. Thank you, have a nice day.
Hello student, good morning. I am Sangeeta ma'am, teacher of first class at MLP International School Rajpura. Dear student, आज हम हिंदी रीडर में पाठ 24 पिछली वीडियो में पढ़ चुके थे, शब्दार्थ कर चुके थे। आज हम इसके कुछ मौखिक प्रश्न उत्तर करेंगे, ठीक है। हमारा प्रश्न नंबर दूसरा है, निम्नलिखित प्रश्नों के मौखिक उत्तर दीजिए। बेटा कुछ प्रश्न दिए हुए हैं, उनके हमें मौखिक उत्तर देने हैं। प्रश्न नंबर क है, हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री का नाम बताइए। तो बेटा पाठ में हमने पढ़ा हमारा देश का प्रथम, प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। ये मौखिक प्रश्न है, आपको अच्छे से याद करने हैं क्योंकि ये प्रश्न ऐसे हैं जो हमें कभी भी पूछे जाने और याद रखने की चीज़ है। प्रश्न नंबर ख, कार्य करने से किसका निर्माण होता है? तो बेटा कार्य करने से भाग्य का निर्माण होता है, ठीक है। प्रश्न नंबर ग, बच्चे नेहरू जी को क्या कहते थे? तो बच्चे जो थे वे नेहरू जी को चाचा नेहरू कहते थे, ठीक है। प्रश्न नंबर घ, नेहरू जी अपने कोट पर कौन सा फूल टांग कर रखते थे? कौन सा फूल पसंद था नेहरू जी को? गुलाब का, और वो गुलाब का फूल अपने कोट में टांग कर रखते थे। एक बार फिर से देखिए बेटा, प्रश्न नंबर क, हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री का नाम बताइए। पंडित जवाहरलाल नेहरू। कार्य करने से किसका निर्माण होता है? तो कार्य करने से किसका निर्माण होगा? भाग्य का। बच्चे नेहरू जी को क्या कहते थे? चाचा नेहरू। नेहरू जी अपने कोट पर कौन सा फूल टांग कर रखते थे? गुलाब का फूल, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर तीसरा, सही विकल्प के सामने सही का चिन्ह लगाओ। प्रश्न के तीन ऑप्शन दिए हुए, हमें जो करेक्ट आंसर है वो उसके सामने सही का निशान लगाना है। पंडित जवाहरलाल नेहरू देश के थे, तो जो पंडित जवाहरलाल थे वो राष्ट्रपिता थे या राष्ट्रपति थे या फिर प्रधानमंत्री थे? तो क्या थे वो? प्रधानमंत्री थे, ठीक है। तो प्रधानमंत्री के पीछे जो एक बॉक्स बना हुआ है उसमें हम ऐसे सही का निशान लगाएँगे, ठीक है। प्रश्न नंबर ख है, नेहरू जी अपने कोट में टांग कर रखते थे। तो बेटा अभी हमने मौखिक प्रश्नों में भी पढ़ा है, नेहरू जी अपने कोट में फूल टांगते थे, पत्ती टांगते थे या टॉफी टांगते थे। तो क्या टांगते थे? फूल टांगते थे। तो इसके पीछे जो सही का वो बॉक्स है वो हमें उसका में सही का निशान लगाएँगे, ठीक है। प्रश्न नंबर ग है, नेहरू जी का चपरासी था, हंसमुख था, मजाकिया था या मुंह फट था? क्या था वो? मुंह फट था, ठीक है। तो हम इसके सामने सही का निशान लगाएँगे, ओके। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर चार, उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो बेटा कुछ खालिस्तान दिए हुए हैं, इनको हमें भरना है। प्रश्न नंबर क में है, मैं खालिस्तान और मेज साफ नहीं करूंगा। तो जो चपरासी था वो क्या कह रहा था कि मैं कुर्सी और मेज साफ नहीं करूंगा। ठीक है, तो क्या आएगा यहाँ पे? कुर्सी, कुर्सी खालिस्तान में आएगा, कुर्सी और मेज साफ नहीं करूंगा। ठीक है, प्रश्न नंबर ख, मैं खालिस्तान उठाकर क्यों रखूं? तो मैं खालिस्तान उठाकर क्यों रखूं? टेलीफोन। ठीक है, मैं टेलीफोन उठाकर क्यों रखूं? ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे टेलीफोन, ट ए ल ई फ ओ न, टेलीफोन। ठीक है, मैं टेलीफोन उठाकर क्यों रखूं? ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा ग, अपना खालिस्तान करने में क्या हर्ज है? तो बेटा अपना काम करने में क्या हर्ज है? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि अपना काम करने में क्या हर्ज है। ठीक है, तो ग में आएगा काम। ठीक है, अपना काम करने में क्या हर्ज है। अगला प्रश्न है हमारा ख, घ, इसमें खालिस्तान की क्या बात है? तो बेटा इसमें डरने की क्या बात है? ड र न ए, डरने, इसमें डरने की क्या बात है। ठीक है, एक बार फिर से देखिए बेटा, पंडित जवाहरलाल नेहरू देश के थे प्रधानमंत्री। नेहरू जी अपने कोट में टांग कर रखते थे फूल। नेहरू जी का चपरासी था मुंहफट। मैं कुर्सी और मेज साफ नहीं करूंगा। मैं टेलीफोन उठाकर क्यों रखूं? अपना काम करने में क्या हर्ज है? इसमें डरने की क्या बात है। तो बेटा आज के हमारे ये प्रश्न थे, प्रश्न नंबर तीसरा और प्रश्न नंबर चौथा। ये आपको अपनी हिंदी रीडर की नोटबुक में साफ सुंदर राइटिंग में करना है। ओके बेटा, धन्यवाद।
Good morning students, I am Sonu ma'am, your SS teacher from first class. Today we will do बेटा चैप्टर नंबर 12 एक्सरसाइज। क्या करेंगे एक्सरसाइज? अभ्यास करेंगे हम कौन से पार्ट का? लेसन 12 में। Part A, tick the correct option. T I C K tick, T H E the, C O double R E C T correct, O P T I O N option. Tick the correct option. Okay, let we start number first. Which of the following lives in a forest? W H I C H which, O F O T H E the, F O L L O W I N G following, L I V S lives, I N in A, F O R E S T forest. Which of the following lives in a forest? कि इसमें से कौन सा जानवर जंगल में रहता है? Number A cow, Number B goat, number C lion, number D sheep. तो जंगल में कौन सा जानवर रहता है? लायन। हम किस पर टिक करेंगे? लायन पर। L I O N lion, L I O N lion. Okay, next number second, dash is a pet animal. Dash is a pet animal कि हमारा पालतू जानवर कौन सा है? Number A cat, number B goat, number C cow, number D fox. तो करेक्ट आंसर क्या है? A cat, C A T cat. हम कैट पर टिक करेंगे। थर्ड नंबर है we get eggs and meats from, कि हमें अंडे और मीट मांस मच्छी कहाँ से मिलती है? Number A camel, number B goats, number C buffaloes, number D hens. तो कहाँ से प्राप्त होती है? Hens, H E N S hens. तो हम किस पे टिक करेंगे? हेंस पर। Okay, let we start part B. Fill in the blanks with suitable words given in the box. F I double L fill, I N in, T H E the, B L A N K S blanks, W I T H with, S U S U I T A B L E suitable, W O R D S word, G I V E N given, I N in, T H E the, B O X box. की रिक्त स्थान भरो कि एक बॉक्स में कुछ शब्द दिए हुए हैं। Let we start number one. Dogs, cats and rabbits are dash animal. D O G do, D O G S dogs, C A T S cats, A N D and, R A double B I T S rabbits, A R E R dash A N I M A L S animals. कि जो कुत्ते होते हैं, बिल्ली होती है और खरगोश होते हैं वो हमारे पालतू जानवर होते हैं। तो क्या आएगा? Pet, P E T pet, P E T pet. Number second, always be dash to animal. A L W A Y S always, B E B dash T O two A N I M A L S animals. Always be kind to animals. K I N D kind, K I N D kind. Number third है lions and tigers live in dash. L I O N S lions, A N D N, T I G E R S tigers, L I V E live, I N in. Lions and tigers live in dash. तो जो शेर होते हैं और बाघ होते हैं वो कहाँ रहते हैं? In forest. F O R E S T S forest, F O R E S T S forest में जंगल, जंगल में रहते हैं। Part C, write T for true and F for false statements. कि सही के लिए हम टी लिखेंगे और गलत के लिए हम F. Okay, let we start number first. Hens gives us egg. Hens gives us egg.
H E N S hens, G I V E give, U S us, E double G S eggs. जो मुर्गियां होती है वो हमें अंडे देती है, तो आंसर इज राइट। तो क्या आएगा? टी। क्या आएगा? टी। सेकंड नंबर है goat and sheep are domestic animal. G O A T goat, A N D and, S H double E P sheep, A R E R, D O M E S T I C domestic, A N I M L S animals. Do goats and sheep are domestic animal. कि जो घरेलू जानवर होते हैं जैसे गोट और शीप, तो correct answer is true. Goats and sheeps are domestic, ये दोनों घरेलू जानवर हैं, तो हम क्या लिखेंगे? ट्रू। ट्रू मीन्स सही। नंबर थर्ड है ox is a pet animal. जो हमारी लोमड़ी होती है वो हमारी क्या पेट एनिमल पालतू जानवर होता है? No. O X ox, I S is a, P T pet, A N I M L animal. Ox is a pet animal. Correct answer is wrong. क्या आएगा? फॉल्स। यहाँ क्या लिखेंगे? फॉल्स। नंबर फोर्थ है deer is a domestic animal. D double E R deer, I S is a, D O M E S T I C domestic, A N I M L L animal. जो हमारा हिरन होता है वो हमारा पालतू जानवर होता है? नो। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है? फॉल्स। क्या लिखेंगे? फॉल्स। क्या लिखेंगे? फॉल्स। देखो बेटा, अभी मैंने आपको कराया है चैप्टर नंबर ट्वेल्व की exercise part A, part B and part C. Tick option, fill ups and true and false. Do in your book and assess fair notebook. Okay, thank you, have a nice day.
Dear student, welcome to our YouTube online classes. Let's we start. Subject is science for class first. In previous video we read chapter 9, clean, active and safe, uh, and do some exercise of this chapter. Now today we do some other exercise of this chapter. So let's start. Today we starts from question number 2. Write true or false. True or false करने हैं हमें। First है हमारा germs and dirt may make us fall sick. जो germs होते हैं, कीटाणु होते हैं और dirt यानी डस्ट वगैरह जो होता है, गंदगी होती है, वो हमें क्या कर सकते हैं, बीमार कर सकते हैं। तो yes, this statement is true. Germs and dirt may may make us fall sick. अगर हम आस, अपने आसपास गंदगी रखते हैं, जर्म्स होते हैं अगर हमारे आसपास, तो हम क्या पड़ सकते हैं, सिक हो सकते हैं, बीमार पड़ सकते हैं। तो this statement is true. Right here true, T R U E true.
नेक्स्ट है B, cleanliness is the habit of staying dirty. जो क्लीनिनेस है वो एक आदत है क्या रहने की, गंदा रहने की एक आदत है। तो साफ क्लीनिनेस मतलब होता है साफ सफाई, साफ सफाई एक गंदा रहने की आदत है। तो no, this is false statement. साफ क्लीनिनेस क्या है, साफ सफाई रखने की आदत है, ना कि डर्टी रहने की। तो this statement is false, right here false, F A L S E, false. Cleanliness is the habit of staying dirty. No, this statement is false statement, right here false. C है हमारा question number C, we must not play with sharp object. क्या कह रहा है, we must not play with sharp object. हमें कभी भी कैसी ऑब्जेक्ट से, नोकीली ऑब्जेक्ट, जो शार्प ऑब्जेक्ट होती है, नोकीली ऑब्जेक्ट्स होती हैं, चीज़ें होती हैं, उनसे हमें प्ले नहीं करना चाहिए। तो यस, हमें कभी भी ऐसी नोकीली चीज़ों से खेलना या कुछ भी काम जो हमारे काम का नहीं है नहीं करना चाहिए, उससे हमें क्या हो सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है। तो this statement is true, we must not play, हमें कभी भी नहीं खेलना चाहिए किसी शार्प ऑब्जेक्ट से। तो yes, this statement is true, हमें किसी शार्प ऑब्जेक्ट से नहीं खेलना चाहिए। तो स्टेटमेंट क्या है हमारा, ट्रू है, राइट करोगे true, T R U E true. Okay, D is leaving toys on the floor is a safe thing to do. क्या कह रहा है, लिविंग टॉयज, जब हम खिलौनों से खेलते हैं तो उनको फ्लोर पर छोड़ देना, यानी ज़मीन पर वैसे ही छोड़ देना एक सेफ, सुरक्षित चीज़ है। तो no, this statement is false. अगर हम फ्लोर पर अपने खिलौनों को ऐसे ही छोड़ देंगे तो दूसरा आकर उस पर पैर लगने से या कोई और कारण से वो फिसल कर गिर सकता है और उसको चोट पहुंच सकती है। तो this statement is false. Leaving toy on the floor is safe thing to do. खिलौनों को ज़मीन पर छोड़ना कोई सेफ चीज़ नहीं है। तो this statement is false. क्या है ये स्टेटमेंट, फॉल्स। राइट करोगे false, F A L S E, false. Next है E, our body needs proper rest. हमारी बॉडी को, हमारे शरीर को पूरा रेस्ट चाहिए होता है। Our body needs proper rest. तो यस, हमारी बॉडी को प्रॉपर रेस्ट चाहिए होता है। This statement is true. क्या होगा ये स्टेटमेंट, ट्रू। राइट करोगे true. Okay dear student, next question is Tick the safe action and cross the action that are not safe. क्या करना है? टिक करना है जो एक्शन सेफ है और जो अनसेफ है। तो ये रोड के लेफ्ट साइड में जो है साइकिल चला रहा है। This state, this action is safe, right करोगे यहाँ पे। ये क्या कर रहा है? आयरन का जो प्लग है उसमें हाथ देने की कोशिश कर रहा है, तो this state, this action is not safe, cross करोगे यहाँ पे। ये टॉयज़ को फ्लोर पे ऐसे ही छोड़ दिए हैं, तो this statement, this action is also not safe, तो क्रॉस हेयर। नेक्स्ट है हमारा ये जेब्रा क्रॉसिंग पे रोड क्रॉस कर रहा है, तो यस this this is क्या है, this action is safe action, तो राइट करोगे। ये एक्शन कैसा है? सेफ एक्शन है, तो राइट करोगे, टिक करोगे। बस चल, बस क्या है, रनिंग वे पे है, चल रही है और उसमें से एक बच्चा खिड़की से बाहर मुंह निकाले हुए है, एक डोर पे खड़ा हुआ है, तो this is not safe action, cross here. Okay, first is true, first is safe, second not safe, third is not safe, third fourth is safe and fifth is not safe. Do this question, question number third in your book and question number 2 is done in your science fair science notebook with very neat and clean handwriting. Thank you and have a nice day.
Good morning students, I am Sonu ma'am, your GK teacher from first class. Today we will do beta chapter number 24, Our Religious Festival. O U R our, R E L I G I O U S Religious Festival, F E S T I V A L S Festivals, Our Religious Festival. India is the land of festival. I N D I A India, I S is T H E the, L A N D land, O F of, F E S T I V A L S festivals, W E V C E L E B R A T E celebrate, D I F F E R E N T different, F E S T I V A L S festivals, H E R here. जो हमारा भारत है वो त्योहारों का भंडार है। We celebrate different festival here, कि हम यहाँ पर विभिन्न प्रकार के त्यौहार मनाते हैं। Okay, part A, look at the picture and match the column. L double O K look, A T at, T H E the, P I C T U R E S pictures, A N D and, M A T C H match, T H E the, C O L U M N column. Look at the pictures and match the column. Okay, हमारा नंबर फ़र्स्ट है, देखो इस कॉलम में किस चीज़ की पिक्चर दी हुई है। नंबर फ़र्स्ट में देखो ये बच्चे क्या कर रहे हैं, यहाँ पर क्रैकर कर रहे हैं। क्रैकर मीन्स पटाखे पटाखे छुटा रहे हैं तो हम किस पे छुटाते हैं? दीपावली। नंबर बी तो हम इसको वन वन नंबर को किससे मिलाएँगे? बी से। नंबर बी के सामने हम क्या लिखेंगे? Number one. D I W A L I Diwali. D I W A L I Diwali. अब है हमारा सेकंड नंबर पे, ये किस चीज़ की पिक्चर है? ये क्या कर रहे हैं? कौन से त्यौहार पर गले मिलते हैं बेटा? ईद। तो हम देखो यहाँ पर number A B C D किस पर ईद लिखा हुआ है तो हम उसको, उसके सामने वही नंबर मेंशन करेंगे। जैसे टू नंबर है तो हम ईद के सामने डी पर हमारा Eid Fitr I D U L F I T R E Eid Fitr. ये हमारा ईद का त्यौहार मनाया जा रहा है नंबर सेकंड पर तो हम यहाँ पर सेकंड नंबर लिखेंगे। नंबर थर्ड थर्ड पर देखो ये किस चीज़ का पेड़ है और ये क्या मना रहे हैं? क्रिसमस। तो ये नंबर ए पर मेंशन है तो हम यहाँ क्रिसमस के सामने क्या लिखेंगे? Number three C H R I S T M A S Christmas. क्या है? Christmas. C H R I S T M A S Christmas. अब है नंबर फोर्थ। फोर्थ क्या है? गुरु पर्व। तो हम सी के सामने नंबर फोर लिखेंगे। G U R U P Guru Parv P A R V Parv G U R U Guru P A R V Parv. Okay, अब है part B. Every religious person has different places to pray और worship. Every religious person has different places of prayer और वर्शिप। कि जो भी, जो ये पूजा करने जाते हैं, जो भी लोग, उनकी विभिन्न प्रकार की जगह होती है अपनी प्रार्थना करने के लिए। वर्शिप मतलब जैसे कोई गुरुद्वारा में जाता है, कोई टेंपल में जाता है, कोई मस्जिद में जाता है। Okay, match these boys to their places of worship. M A T C H match, T H E S E these, B O Y S boys, T O to, T H E I R their, P L A C E place, O F O, W O R S H I P ship. Match these boys to their place of worship. Okay, number first, ये बच्चा कहाँ जाता है? ये जाएगा नंबर बी पर, डी सॉरी। फ़र्स्ट नंबर को हम किससे मिलान करेंगे? सी को। फ़र्स्ट नंबर को हम करेंगे सी से मिलान। ओके, अब है हमारा सेकंड। सेकंड नंबर को हम करेंगे डी से मिलान। किससे करेंगे? डी से मिलान। ओके, थर्ड नंबर को हम करेंगे ए से मिलान। थर्ड नंबर को करेंगे हम ए से मिलान। और ऐसे ही हम फोर्थ नंबर को करेंगे बी से मिलान। ओके, तो देखो बेटा, अभी मैंने आपको कराया है chapter number twenty four our religious festival, part A and part B. Do in your book.
Match carefully. Thank you. Have a nice day.
Good morning dear student, welcome to our YouTube online classes. Let's we start. Subject is English reader for class 1st. In previous video we read chapter 13, that is Faithful Dog. एक स्टोरी है फेथफुल डॉग की, यानी ईमानदार डॉग की एक स्टोरी है जो हमने हाफ रीड करी थी। क्या अरविंद के पास एक डॉग रहता है जो कि, अ, उसकी हेल्प करता है उसके काम में। वो अरविंद डेली, अ, अर्ली मॉर्निंग, अ, उठकर ब्रेकफास्ट करता है और क्या करता है, अपनी गोट्स को, अ, कहाँ ले जाता है, मीडो में ले जाता है, यानी एक घास के मैदान पे जो कि हिल एरिया में था वहाँ ले जाता है और वहाँ वो अपने डॉग को भी ले जाता है। दो आफ्टरनून के टाइम वो क्या करता है, रेस्ट करता है और मोती जो है उसकी गोट्स को देखता रहता है। वन डे, तो एक दिन की बात है, Arvind was on the same hill. Arvind जो था वो उसी हिल पर था। He slept after his lunch, और अपना लंच करके वो सो गया था। Moti was watching the goats, जो मोती था वो बकरियों को देख रहा था। Suddenly Moti began to bark loudly. अचानक क्या हुआ, मोती जोर से चिल्लाने लगा, भौंकने लगा, बार्क करने लगा। अरविंद वोक अप, अरविंद क्या हो गया, जग गया। अरविंद की आँखें खुल गई। Moti caught Arvind by the shirt. Moti ने अरविंद को पकड़ा, उसकी शर्ट खींचते हुए वो उसको, अ, उठाने लगा, खींचने लगा। He dragged him to a deep pit below the hill, और उसने उसे, अ, खींचते हुए कहाँ, वो उसे कहाँ ले जाता है, हिल के नीचे वाली जो एरिया होती है वहाँ पर ले जाता है। A kid had fallen there, और एक बच्चा वहाँ पर गिर गया था। किड हैड फॉलन देयर, वहाँ एक बच्चा, अ, गिर गया था। The poor kid was bleating helplessly, और वो जो, अ, किड था, बकरी का छोटा बच्चा था, वो क्या कर रहा था, हेल्प के लिए चिल्ला रहा था। Arvind climb down the pit, Arvind नीचे उतरता है उस हिल से, उस पहाड़ से नीचे उतरता है। He took the kid in his arms, और उस किड को वो अपने आर्म्स में, अपने, अ, हाथों में पकड़ता है। And brought him back to his mother, और कहाँ ले जाता है उसको, वापस अपनी म-, अ, माँ के पास लेके जाता है। The mother goat licked her kid, जो मदर गोट थी वो क्या करती है, उसे पकड़ लेती है। Both the mother goat and the kid were happy और अब दोनों ही मदर गोट जो बकरी थी उस किड की वो और किड दोनों ही खुश थे। Arvind petted Moti with loved और अरविंद अब क्या करता है, मोती को प्यार से अपने पास बुलाता है। He came back home he came back home और वो वापस चले जाते हैं। And told about Moti's faithfulness और अप, मोती की ईमानदारी के बारे में बातें करते हैं। His mother patted Moti और उसकी माँ भी मोती को सहलाती है। Moti wagged his tail with love और मोती भी अपने प्यार से अपनी पूंछ हिलाता है। ये थी बेटा हमारी स्टोरी, किस तरह से एक डॉग एक एक इंसान की हेल्प करता है, किस तरह से वो ईमानदारी से अपना पूरा काम करता है। So dear student, read this story properly. Thank you and have a nice day.